Hello students, welcome to Magnet Brains. My name is Abhishek Pandey और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस सेशन में आपके बोर्ड एग्जामिनेशन को ध्यान में रखते हुए एक टॉपिक मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ, जो मुझे लगता है कि आप में से बहुत सारे एस्पिरेंट्स के मन में बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ पर क्रिएट कर रहा होगा। और आज का जो हमारा सेशन है ये वैसे तो सभी एस्पिरेंट्स के लिए यहाँ पर ज़रूरी है, किसी भी क्लास के अगर आप स्टूडेंट होते हो तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, लेकिन हमारा जो स्पेशल टारगेट है वो यहाँ पर बोर्ड एग्जामिनेशन है। बोर्ड एग्जामिनेशन में हमेशा यहाँ पर क्या होता है कि एक क्वेश्चन हमें ये देखने को मिलता है कि यार मतलब हमने अपने एग्जामिनेशन की जो प्रिपरेशन है, जो कंटेंट है, वो तो अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर लिया है, लेकिन क्या होता है कि जब आप किसी भी एग्जामिनेशन में जाते हो, है ना, जिसमें आपको आंसर्स वगैरह यहाँ पर लिखने हैं, एमसीक्यू अप्रोच यहाँ पर आपको फॉलो नहीं करनी है, तो उसमें एक डर इस बात का रहता है कि मतलब हम क्वेश्चन पेपर में ऐसा क्या करें कि हमारा जो ओवरऑल प्रेजेंटेशन है वो अच्छा हो, जिसकी वजह से हमारे एग्जामिनेशन में जो आंसर्स हैं, ठीक है, वो हमें अच्छे मार्क्स यहाँ पर दिलवा कर ले आए। तो आज इसी पर्टिकुलर सेशन में हम इस चीज़ के बारे में बात करेंगे, क्योंकि आज का जो हमारा यहाँ पर ये सेशन है जो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा, जिसमें हम आंसर राइटिंग जो आपकी होती है एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट, उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। इससे पहले भी कई सारे जो इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं आपके बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए वो आपको प्रोवाइड किए जा चुके हैं, मैंने भी एक सेशन आपको प्रोवाइड किया था। लेकिन आज के इस सेशन में हम ये चीज़ यहाँ पर समझेंगे कि अगर आपका मान लीजिए कि कंटेंट बहुत अच्छी तरीके से प्रिपेयर है तो एग्जामिनेशन में एक्चुअली हम यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं जिससे ओवरऑल हमारा जो रिजल्ट है वो यहाँ पर आपको इम्प्रूव होता हुआ दिखाई दे। तो मुझे लगता है कि आज के इस सेशन को अटेंड करने के बाद आपके जितने भी नंबर यहाँ पर आ रहे होंगे, है ना, उसमें डेफिनेटली कुछ ना कुछ इंक्रीमेंट यहाँ पर होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जो भी चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा, ठीक है, ये बिल्कुल प्रूव्ड हैं। अगर आप इन चीज़ों को इस तरीके से यहाँ पर फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में और आपके मार्क्स में आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट जो है वो यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं। अब देखो यहाँ पर क्या है कि हमको यही चीज़ पढ़नी है ना, how to write answer in board exams, ठीक है, हमें आंसर्स जो हैं वो किस तरीके से लिखने। अब जैसे मान लीजिए कि अगर आप कोई यहाँ पर क्या है कि मैथ्स का पेपर दे रहे हो, ठीक है, उसके बाद फिजिक्स का पेपर दे रहे हो, साइंस का पेपर दे रहे हो, सोशल का पेपर दे रहे हो, तो वो तो क्या है कि कंटेंट तो आपने ऑलरेडी प्रिपेयर किया हुआ है, है ना। मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि आपको ना थोड़ा सा वैल्यू एडिशन करवाऊंगा। वैल्यू एडिशन का मतलब यहाँ पर यह है कि अगर मान लीजिए कि अगर आपको आंसर ही नहीं पता है तो फिर यहाँ पर तो क्या है कि फिर ज़्यादा हेल्प नहीं होने वाली है। लेकिन अगर आपको आंसर्स यहाँ पर पता है और आप ये चाहते हैं कि भाई आपकी जो कॉपी का प्रेजेंटेशन है वो अच्छे लेवल पर आपको देखने को मिले, क्योंकि देखो क्या होता है कि जब चीज़ें का प्रेजेंटेशन यहाँ पर अच्छा होता है ना, तब आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि ऑब्वियसली जो सामने वाला पर्सन होगा वो यहाँ पर उसको खुशी होगी आपके कंटेंट को देखकर और फिर आपको नंबर वगैरह भी जो है वो अच्छी तरीके से मिलेंगे। तो अगर आपका कंटेंट ऑलरेडी प्रिपेयर है तो ये सेशन जो है वो आपके लिए बहुत यूजफुल होगा, क्योंकि इसमें मैं कुछ माइन्यूट डिटेल्स आपको बताऊंगा जिनको फॉलो करके आप अपना ओवरऑल प्रेजेंटेशन जो है वो यहाँ पर बढ़ा सकते हैं। ठीक है, सबसे पहली बात आपने जो है वो हमेशा ये सुना होगा कि या आपके साथ कभी जो है वो ऐसा हुआ है क्या कि जैसे आपको सब कुछ पता होता है, है ना, मतलब आपने पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट हर चीज़ जो है वो बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर पढ़ी होती है और आप क्या है आपको ये भी लगता है कि भाई अगला जो आपका एग्जामिनेशन यहाँ पर होने वाला है उसके लिए आप बिल्कुल प्रिपेयर हो, मतलब कुछ भी ऐसा नहीं रहा है जो आपने पढ़ा ना हो या आपको आता ना हो या आपने कोई रिवीजन यहाँ पर ना किया हो, हर चीज़ जो है you have already completed. आपने एग्जामिनेशन दिया लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि आपके एग्जामिनेशन में जो स्कोर है वो आपने यहाँ पर अच्छा स्कोर नहीं किया, मतलब आपका जो स्कोर है वो यहाँ पर क्या है वो बिल्कुल अच्छा नहीं है। मतलब आप इस तरीके से कह सकते हैं कि आंखों से आंसू यहाँ पर आने लग गए अपना रिजल्ट देखकर कि यार इतना सब कुछ पढ़ा था लेकिन फिर भी क्या हुआ कि हमारा जो टोटल यहाँ पर मार्क्स हमको मिलने चाहिए थे वो उसके अकॉर्डिंग नहीं मिले, या मैं अपने मार्क्स से जो है वो यहाँ पर खुश नहीं हूँ। ठीक है, ऐसा बिल्कुल होता है, कई सारे लोगों के साथ ऐसा होता रहता है। तो इससे बाद आपको एक बात ये समझना है कि अगर मान लो कि आपने क्या किया है कि अपना जो भी कंटेंट है, है ना, उसको एकदम आपने क्या कर लिया कि मास्टर कर लिया है, है ना, कि भाई आपको सब कुछ पता है, सारे डेरिवेशन आपको याद है, सारे इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस आपको पता है, सारे इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शंस आपको पता है, सारे इंपॉर्टेंट जो मेथड्स होती हैं वो आपको पता है, सब कुछ पता है। ठीक है, लेकिन एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर करना, ये दोनों चीज़ें क्या होती हैं कि दोनों चीज़ें अलग-अलग होती हैं। कई बार आपने देखा होगा या आपके साथ भी हो सकता है कि हुआ हो कि आपको सब कुछ पता है लेकिन आपके उतने मार्क्स यहाँ पर नहीं आए जितना किसी दूसरे कैंडिडेट के आ गए, है ना, जिसको नॉलेज यहाँ पर हो सकता है कि आपसे कम रही हो लेकिन उसने कुछ चीज़ें तो ऐसी करी होंगी जिसकी वजह से उसके एग्जामिनेशन में यहाँ पर क्या है कि नंबर जो है वो ज़्यादा देखने को मिलेंगे। तो वही चीज़ यहाँ पर क्या होती है कि एक डिफरेंस जो है वो क्रिएट करती है, है ना, डिफरेंस क्रिएट करती है। मतलब क्या हुआ इसका, आप सिंपली यहाँ पर ये समझ सकते हैं कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको अपने बोर्ड एग्जामिनेशन में करनी होती हैं जिससे आपके नंबर जो हैं वो यहाँ पर बढ़ते हैं। अगर आप ये चीज़ यहाँ पर इंश्योर कर लेंगे तो डेफिनेटली मैं ये कह रहा हूँ कि जितने लोग भी इस सेशन को यहाँ पर देख रहे हो ना, सबको बेनिफिट होगा। अगर आपके पहले मान लो कि 80 मार्क्स आ रहे होंगे तो 85 हो जाएंगे, मतलब परसेंटेज के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। ठीक है, तो ओवरऑल जो है वो आपको इसका बेनिफिट जो है वो यहाँ पर जरूर देखने को मिलेगा, इसमें कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं होगी। ठीक है, तो अब हम एक एक चीज के बारे में जो है वो थोड़ा सा यहाँ पर पढ़ लेते हैं, है ना, और उसको हम समझ लेते हैं। मैं अपने तरीके से आपको बता दूंगा, ठीक है, कि कैसे किस तरीके से यहाँ पर आपको चीज़ें करनी है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि जो भी आपको टाइम यहाँ पर दिया गया है, मेंशन किया गया है कि भाई इतने बजे आपको पहुँचना है, है ना, या आपको लगता है कि भाई इतने टाइम पर हम यहाँ पर पहुँच जाएं, तो आपको क्या करना है कि उतने टाइम पर जो है वो अपने एग्जामिनेशन सेंटर पे पहुंचना है। अब ये चीज़ इसलिए इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि ये आपका एक अच्छा खासा जो माइंडसेट है ना वो यहाँ पर डेवलप करती है। अब जैसे आपने कई बार देखा होगा कि कुछ लोग यहाँ पर क्या करते हैं कि जो दूसरे कैंडिडेट्स हैं उनके साथ क्या करते हैं कि अच्छी बातें करते हैं। अच्छी बातें मतलब खुशी वाली बातें। और कुछ कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो यहाँ पर क्या करते हैं कि टेंशन वाली बातें करते हैं। देखिए एग्जामिनेशन का टेंशन जो है वो यहाँ पर क्या होता है कि सबको होता है, लेकिन मेरा पर्सनली यहाँ पर मानना ये है कि कोई भी मुसीबत है ना आपके आत्मविश्वास और आपके विश्वास से जो है वो कभी भी बड़ी नहीं हो सकती है। अगर आप किसी भी पर्टिकुलर सिचुएशन को फेस करने के लिए अपने आप को तैयार कर चुके हैं तो आपके सामने जो विपदाएँ हैं, जो हर्डल्स हैं, वो कैसी भी हों, आप उनको जो है आसानी से जो है वो कूद के जंप करके ओवरकम आप यहाँ पर डेफिनेटली कर लोगे। लेकिन अगर आपकी तैयारी अच्छी नहीं है तो फिर आपको टेंशन यहाँ पर होगी। एग्जामिनेशन कोई कितनी बार भी दे, उसको हर बार जो है वो टेंशन कुछ ना कुछ यहाँ पर ज़रूर होता है, वो सबके साथ होता है। लेकिन उस टाइम पीरियड पर आप अपनी नर्व्स को कंट्रोल कैसे करते हो, ये जो चीज़ है वो यहाँ पर डिफरेंस क्रिएट करती है। अगर मान लीजिए कि हम पेपर के दौरान ये डिस्कस कर रहे हैं कि हमने ये नहीं पढ़ा, ये नहीं पढ़ा, ये नहीं पढ़ा, तो हमारे दिमाग में जो चीज़ें होती है वो यही आती है कि हमने ये नहीं पढ़ा। लेकिन अगर हम इस बात के ऊपर फोकस करेंगे कि जो टाइम बचा हुआ है इसमें कुछ वैल्यू एडिशन कर सकता हूं क्या, कुछ ऐसी चीज पढ़ सकता हूं क्या जो एग्जामिनेशन में आ सकती है, है ना, या कुछ ऐसी चीज जिनको मैं रिवाइज कर सकता हूं, उसके ऊपर करना है। आपको इस बात से जो है वो बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाना है कि यहां पर क्या होने वाला है एग्जामिनेशन में। अभी जो हो जाएगा तो उसमें कुछ बदलाव थोड़ा ना कर सकते हो आप, कुछ चेंज हो जाएगा क्या कि मतलब घर से तैयारी करके आए थे 50 नंबर की, है ना, यहाँ पर क्या होगा कि 90 हो जाएंगे या 90 से करके आए थे वो 50 हो जाएंगे। ये सब चीजें निर्भर करती हैं कि आप अपने पेपर को अटेम्प्ट कैसे करते हो। इसलिए पेपर के अंदर जाने से पहले एग्जामिनेशन सेंटर में जब आप पहुंचे हो तो आपका माइंडसेट एकदम क्लियर कट होना चाहिए कि आपको यहाँ पर किस तरीके से काम करना है। एक बार अगर आपका माइंडसेट जो है वो एकदम क्लियर रहेगा ना, ट्रस्ट मी, आप आधी जो जंग है वो यहाँ पर जीत चुके हैं। आपको यहाँ पर क्या है कि फालतू के जो डिस्कशंस होते हैं ना, जिससे यहाँ पर क्या है कि किसका कोई मतलब नहीं होता है, उन डिस्कशंस को आपको यहाँ पर अवॉइड करना है। आप यहाँ पर क्या है कि पढ़ के आते हो, फिर यहाँ पर क्या करते हो कि फालतू की बात करते हो कि अच्छा ये ऐसा हो गया है ना, जेठालाल ने ऐसा कर दिया, और ये मतलब अलग अलग तरीके के डिस्कशंस होते हैं। तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि वो चीजें अवॉइड करो आप, है ना, जो आपने पढ़ा हुआ है अपने आप को शांत रखो, फालतू की बातें मत करो। जितना कम बोलोगे एग्जामिनेशन से पहले उतना आपको बेनिफिट होगा। ये मतलब मेरा पर्सनल ओपिनियन है, है ना। मुझे ऐसा लगता है कि अगर हम एग्जामिनेशन से पहले एकदम शांत रहते हैं ना, तो जो भी चीज़ें हमने पढ़ी होती हैं, जो भी चीज़ें समझी होती हैं, वो सब चीज़ें जो है वो हमको याद रहती हैं। और ये चीज़ें याद रखिएगा कि जितना टाइम आपको यहाँ पर बोला गया उतने टाइम पे पहुंचो और अपने आप को स्थिर रखो, शांत रखो। ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज क्या होता है कि हम जो है अपने आप को इधर उधर की बातें सोचते रहते हैं और जो मेन चीज़ होती है उसको भूलकर हमें बाकी सब चीज़ें याद रहती हैं, ठीक है। अच्छा, आजकल क्या है कि बोर्ड एग्जामिनेशन में I think 15 minutes का जो टाइम है वो आपको दिया जाता है क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के लिए। अभी जब क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के लिए यहाँ पर आपको बोला गया है ना, तो इसका मतलब यह है कि क्वेश्चन पेपर पढ़ना है। इसमें यह नहीं सोचना है कि इसका आंसर हमें क्या लिखना है, किस तरीके से क्या करना है, ये सब चीज़ें नहीं करनी, क्योंकि वो 15 मिनट में ये सब काम नहीं कर पाओगे आप।
आप ये देखो कि उनमें से कौन से क्वेश्चंस हैं जिनका सीक्वेंस आपको क्या रखना है, कैसे पढ़ाई करोगे आप, है ना, किस तरीके से सीक्वेंस आपको फॉलो करना है, कौन से क्वेश्चन पहले करोगे, कौन से क्वेश्चन बाद में करोगे, किस क्वेश्चन के आंसर में क्या फॉर्मेट यहाँ पर रखना है। बस वो क्वेश्चन को पढ़ना है आपको कि पूछा क्या जा रहा है। कई बार क्या होता है कि जोश जोश में हम वो चीज़ें यहाँ पर लिख देते हैं जो हमसे पूछी नहीं गई होती है, फिर बाद में क्या करेंगे, उसको कट करेंगे तो वो अलग ही इंप्रेशन जो है वो यहाँ पर खराब करेगा। इससे अच्छा है कि जो पंद्रह मिनट का टाइम आपको दिया गया है उसमें यहाँ पर क्या करो कि आप समझो कि पूछा क्या जा रहा है। कई बार आपने देखा होगा कि एक पेपर जो है वो ट्रिकी आता ही है, तो वो जो ट्रिकी पेपर है वो कोई सा भी हो सकता है। तो जब वो पंद्रह मिनट आप अच्छी तरीके से स्पेंड करोगे उस पेपर को पढ़ने में, तो यहाँ पर क्या होगा कि आपको ये समझ में आएगा कि क्वेश्चन की डिमांड क्या है, क्वेश्चन मुझसे पूछना क्या चाह रहा है, डायरेक्टली नहीं पूछ रहा है तो इनडायरेक्टली मुझसे क्या चाह रहा है कि मैं लिखूं अपनी कॉपी में। वो चीजें आपको कब पता चलेंगी, वो आपको इन पंद्रह मिनट्स में पता चलेंगी। सो इसलिए बोला जा रहा है कि use those fifteen minutes to only read your question paper. केवल आपको क्या करना है कि पंद्रह मिनट जो है, जितना भी टाइम आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा उस टाइम में जो है वो आपको क्या करना है कि केवल जो क्वेश्चन पेपर है वो यहाँ पर आपको रीड करना है और बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। कई बार ऐसा क्वेश्चन पेपर पढ़कर ही जो है वो हमें लग जाता है, है ना, कि पेपर बहुत टफ आया है, है ना, तो फिर आप अगल बगल देख लेना सबके लिए टफ आया होगा, है ना, तो कोई इसमें दिक्कत नहीं होती है। आपको बस ये ध्यान रखना है कि अगर आप पेपर को लिखने से पहले ही, स्टार्ट करने से पहले ही अगर आप अपना टेम्पर यहाँ पर लूज कर दोगे, अगर आपने क्या कर दिया, अपने शस्त्र जो है वो जमीन पे गाड़ दिए, तो भाई साहब फिर आपकी कोई मदद नहीं करने वाला है। नहीं तो क्या होता है कि डिफिकल्ट पेपर्स में भी आप देखेंगे कि कई सारे टॉपर्स की कहानी आपने सुनी होगी, उनको ये लग रहा होगा कि सर हमारा ये वाला पेपर जो है वो सबसे खराब गया था, लेकिन मुझे जो सबसे ज्यादा अच्छे नंबर मिले वो उसी पेपर में मिले। तो ये क्या है, ये कोई चमत्कार नहीं है। ये क्या होता है कि ये होता है कि आखिरी टाइम तक डटकर लड़ना, है ना, कि भाई जो भी क्वेश्चन यहाँ पर आया हुआ है उसको हम करेंगे चाहे कुछ भी हो जाए, है ना, जब तक इसको हम अटेम्प्ट नहीं करेंगे तब तक इसको छोड़ेंगे नहीं। तो वो अप्रोच अगर आपके दिमाग में होगी ना, तो यहाँ पर क्या होगा कि जो पंद्रह मिनट आपने क्वेश्चन पेपर पढ़ा है वहां पर भी ये रिफ्लेक्ट होती हुई आपको दिखाई देगी। अब पहला क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि हमारे मन में जो अलग-अलग तरीके की चीजें आती हैं, जैसे हम आंसर्स वगैरह यहाँ पर लिखते हैं ना, तो उसमें पहला क्वेश्चन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि भाई पेपर जो है वो अटेम्प्ट करना कहाँ से स्टार्ट करें, है ना। मतलब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो क्या ही होगा कि भाई जो पेपर है वो हम लोग यहाँ से कहाँ से अटेम्प्ट करना स्टार्ट करें। जैसे कई लोगों का ये मानना होगा कि शुरू से स्टार्ट करें, है ना, नीचे से स्टार्ट करें, या जो अपना नॉलेज है उसके हिसाब से हम यहाँ पर स्टार्ट करें, ठीक है। तो अब इसमें यहाँ पर क्या है कि देखिए सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है, लेकिन एक एग्जामिनेशन वाला जो यहाँ पर चेकर है जो आपकी कॉपी चेक करेगा उसके पॉइंट ऑफ व्यू से मैं अगर मैं बताऊं तो हमें एक बात यहाँ पर यह समझना है कि हमारे देश में जो काम होता है ना वो यहाँ पर क्या होता है कि मतलब मैं मानता हूं कि बहुत लोग बहुत डेडिकेटेड तरीके से यहाँ पर काम करते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो यहाँ पर क्या है कि पूरी एफिशिएंटली यहाँ पर काम नहीं करते हैं, है ना। उनका काम ये होता है कि ड्यूटी लगेगी, हमें जाना पड़ेगा, कॉपी चेक करनी पड़ेगी, उससे हमें कुछ बेनिफिट्स होंगे, उन बेनिफिट्स को अवेल करके हमें घर आ जाना है।
तो आप अगर ये मान लीजिए कि अगर आप आपकी कॉपी है और उस कॉपी में क्या है कि पहले आपने क्वेश्चन नंबर वन किया, फिर सेवन कर दिया, फिर फिफ्टीन कर दिया, एक एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ, फिर थ्री कर दिया, फिर नाइन कर दिया, ऐसे करोगे ना और कोई एग्जामिनेशन जो चेकर है वो यहाँ पर क्या है कि अगर वो थोड़ा सा क्या है कि थोड़ा मतलब गुस्से वाला इंसान है वो, है ना, वो क्या करेगा कि मतलब ये क्या कर दिए तुम तो यार हमको हर क्वेश्चन में परेशान कर रहे हो, ठीक है, ये कोई बात हुई क्या, पहले एक फिर सात फिर नौ फिर तेरह फिर पंद्रह, है ना, ये तो तुमने परेशान कर दिया। तो क्या होता है कि वो परेशानी जो है ना वो उसके अंदर रहेगी, वो किसी को बताएगा नहीं, है ना, बोर्ड वालों को नहीं बताएगा कि सर देखो ये परेशान कर दिया, वो बोलेगा कि आपको क्या करना है, आप क्वेश्चन मिलाओ, आप चेक करो। लेकिन वो टीचर जो है वो फिर क्या करेगा, उसकी इमेज, मतलब आप ये समझ लो कि आपकी जो इमेज टीचर के सामने रहेगी ना वो यहाँ पर सही नहीं रहेगी। अब लेकिन आप फिर आप ये सोचोगे कि सर आप क्या कह रहे हो, मतलब है ना, हम लोग ऐसे नहीं करें, नॉलेज के हिसाब से नहीं करें, टॉप से करें, बॉटम से करें या कुछ ऐसे करें क्या। अब जैसे मान लीजिए कि आपको वन टू थ्री ये तीन क्वेश्चन है, ये आपको नहीं बनते हैं, या आप, आपको ऐसा लगता है कि इनमें मुझे श्योरिटी नहीं है, मैं इसको लास्ट में अटेम्प्ट करना चाहता हूँ। आपको चौथे से जो है वो सारे क्वेश्चन आते हैं, तो आप क्या करो कि सबसे पहले क्वेश्चन नंबर फोर कर दो, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर करो। अब फोर से सीक्वेंस फॉलो करो, four five six seven eight nine ten, जितने भी क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे आप उनको फॉलो करो। उसके बाद फिर क्या करो कि फिर ये वाला जो पैटर्न है इनको आप यहाँ पर फॉलो कर लो, है ना। तो इससे क्या होगा, इससे जब एग्जामिनर आपकी कॉपी से यहाँ पर चेक करेगा ना तो उसको ये लगेगा कि मतलब यार तुम्हारी जो अप्रोच है वो यहाँ पर क्या है वो ठीक है। और सीक्वेंस वाइज जो अप्रोच मैंने आपको बताई ना कोई मैंडेटरी नहीं है, आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मैंने आपको इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज जो है वो यहाँ पर बता दिए, है ना, कि इससे क्या होगा कि जो आपकी कॉपी यहाँ पर चेक कर रहा है उसके ऊपर इसका इंपैक्ट पड़ेगा, है ना, कि भाई तुमने अच्छा कंटेंट लिखा है, तुमने खराब कंटेंट लिखा है, वो ठीक है, लेकिन तुमने क्या कर दिया, परेशान कर दिया हमको, है ना, मतलब ये भी पढ़वा रहे हो, फिर उधर क्वेश्चन नंबर वन भी करा दिया तुमने, फाइव भी करा दिया, सिक्स भी करा दिया, बहुत घुमाया तुमने, थका दिया मुझे, है ना, मतलब तुम्हारी कॉपी चेक करते करते हमने एक सर्कुटियस जो पूरा पाथ है वो यहाँ पर इसे सर लाइन से लिख देते, है ना, वन टू थ्री नहीं आता था, four five six seven line से कर देते, लास्ट में वन टू थ्री कर देते। तो ये आप अपने विवेक के अनुसार जो है वो यहाँ पर बता सकते हैं, इंक्लूड कर सकते हैं। मैंने आपको इसका पॉइंट जो है वो जस्टिफाई कर दिया कि भाई क्या चीज़ होती है जो हमको यहाँ पर ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिए अब उसके बाद यहाँ पर क्या है कि जैसे कई बार आपने देखा होगा, जैसे सोशल वगैरह में, साइंस वगैरह में चीज़ें होती है ना कि भाई आप क्या करो कि हमें एक काम करो कि पांच पॉइंट जो है इसके बारे में बता दो, ठीक है, फाइव पॉइंट जो है वो आपको एक्सप्लेन करने हैं, ठीक है। कई बार आपने ऐसा देखा होगा कि फाइव पॉइंट्स हमको क्या करना है कि एक्सप्लेन करना है, उसके बारे में बताओ, है ना, कहीं पर भी हो सकता है। तो इसमें ऐसे क्वेश्चन में हमेशा ये ध्यान रखिएगा कि पांच के चार लिख दिए तो एवरेज मार्किंग हो जाएगी, है ना। अगर पांच बोले हैं, चार लिख के आए हो, तो फिर तो आप ये समझ लो कि चार नंबर तो भी मतलब मुश्किल ही है मिलने वाले हैं, है ना, क्योंकि कुछ इधर उधर काट देंगे, कुछ उसमें गड़बड़ होगी, तो वो साढ़े तीन नंबर, तीन नंबर ही आपको मिलने वाला है।
अगर आप यहाँ पर पाँच पॉइंट्स हैं, पाँच पॉइंट्स तो अच्छे से लिखो, हमेशा याद रखना always try to write an extra point, ठीक है। हमेशा एक एक्स्ट्रा पॉइंट जो है वो आपको लिखना है। मतलब तीन बोले तो चार चिपकाना है, चार बोले तो पाँच उठाने हैं, और पाँच बोले तो छह उठाने हैं, ठीक है। ये एक अप्रोच है जो आपको हमेशा फॉलो करनी है। इससे क्या होगा कि अगर मान लीजिए कि किसी भी पॉइंट में, है ना, आपको लगता है कि कुछ प्रॉब्लम यहाँ पर है, तो आप यहाँ पर क्या करना कि वो चीज़ समझ लेना कि भाई आप यहाँ पर क्या करो कि एक्स्ट्रा पॉइंट जो है वो आपको यहाँ पर ज्यादा नंबर जो है वो दिलवा देंगे। कभी भी हमें यह नहीं करना है कि हमने कोई क्वेश्चन यहाँ पर स्टार्ट किया लिखना है ना, तो एक ही बात को हम घुमा फिरा के लिख रहे हैं। देखो आँख बंद करके कॉपी चेक नहीं करते हो, है ना, कि आँख बंद कर ली, पट्टी बाँध दी उनके आँखों में, है ना, बोले कुछ दिख रहा है, बोले नहीं कुछ नहीं दिख रहा, बोले अब बिल्कुल सही पोजीशन पर हैं, अब आप कॉपी चेक करिए, ठीक है। तो ऐसा लगता है कि हम ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे, नहीं, they are very experience teachers जो आपकी कॉपी चेक करते हैं। तो उनको जो कीवर्ड चाहिए होता है ना, जैसे कई बार आपने देखा होगा कि जब आप एक स्टूडेंट रहते हो तो आपकी एक अलग अप्रोच रहती है, है ना, लेकिन टीचर यहाँ पर क्या होता है कि जब भी टीचर आपकी कॉपी चेक करेगा ना, वो क्या करेगा, सीधे गोले कहाँ पर बनाएगा, आपकी गलती पे। तो ये क्या है, ये टीचर को वरदान मिला हुआ है कि जब स्टूडेंट्स यहाँ पर गलती करते हैं ना तो उसकी गलती पे तुमको गोले बनाने हैं। <laughs> तो वो क्या करेगा, आपकी गलतियाँ जो है वो अच्छे से ढूंढ लेंगे, जो भी की पॉइंट्स है वो ढूंढ लेंगे। इसलिए हमेशा याद रखिएगा कहीं पर भी कोई पॉइंट स्पेसिफिक यहाँ पर क्वेश्चंस हैं तो आप उनको यहाँ पर क्या करो भी, उनको जो है वो अच्छी तरीके से यहाँ पर एक एक्स्ट्रा पॉइंट आपको लिखना है। हमेशा ये ध्यान रखना है, हमेशा ये बात आपको पता होना चाहिए कि क्वेश्चन में जरूरत क्या है, नीड क्या है। मतलब आप ये समझो कि भाई वो पूछना क्या चाह रहा है, ठीक है, पूछना क्या चाह रहा है, ये बात अगर आप यहां पर ध्यान रख लोगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि लिखना क्या है। नहीं तो फिर आप इधर उधर घुमा के कुछ भी लिखते रहो, है ना। बोला कि गांधी जी के बारे में, ये जो ये वाला मूवमेंट था उसके बारे में लिखना है आपको, है ना। आप ये लिख रहे हो कि गांधी जी का जन्म सेकेंड अक्टूबर 1869 को हुआ था, है ना, उनके पिताजी का नाम ये था, माताजी का नाम ये था, वाइफ का नाम ये था। गांधी जी और कस्तूरबा जी की जब शादी थी तो यहाँ पर क्या थे कि दोनों तेरह साल के थे, है ना। तो इससे कोई नंबर नहीं मिलने वाले आपको। आपसे सिंपली ये पूछा गया है कि गांधी जी की दांडी मार्च के ऊपर जो है उसका क्या सिग्निफिकेंस है वो लिखो, है ना, तो वो लिखना पड़ेगा आपको। अगर वो नहीं लिखा तो फिर नंबर नहीं मिलने वाले, फिर आप घर में आके चाहे जितने नंबर जोड़ लो उससे काम नहीं होने वाला है, ठीक है। तो इसीलिए ये बात आपको ध्यान रखना है कि जब भी यहाँ पर पॉइंट स्पेसिफिक कोई क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है तो एक एक्स्ट्रा पॉइंट हमेशा आपको लिखना है। ये पॉइंट हमेशा नोट कर लो, ये बहुत हेल्प करेगा आपकी, ठीक है। चलिए अब अगली बात करते हैं। जैसे कुछ आप टॉपर्स देखेंगे, कुछ एवरेज स्टूडेंट देखेंगे, है ना। मतलब कुछ लोग यहाँ पर क्या है कि मतलब इतने खतरनाक नंबर ले आते हैं कि उनके नंबर देखकर ही कुछ लोग बेहोश हो जाते हैं, बोले भाई साहब इतने नंबर कौन लेके आता है भाई, तुमने जितने नंबर लाए, वो एक फेमस डायलॉग नहीं है, है ना, बहुत घिसा पिटा कि तुम जितने नंबर लेके आए उतने में तो हम तीन लोग पास हो जाते हैं ना, और सब लोग हंसने लग गए। फिर ऐसा आपने मीम वगैरह भी जो है वो देखा होगा। लेकिन जो डिफरेंस होता है ना टॉपर्स की कॉपी में और जो एवरेज स्टूडेंट्स होते हैं उनकी कॉपी में यहाँ पर क्या है, वैसे तो देखो क्या है कि जो नीड है वो फुलफिल करेंगे, सिंपल सी बात है। लेकिन मुझे एक चीज़ यहाँ पर ये लगता है, वो ये लगता है कि उसमें ना डायग्राम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है।
ठीक है, जो डायग्राम्स वगैरह होते हैं ना वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जहां पर भी जरूरत हो, मैंने एक चीज ये भी लिखा हुआ है कि भाई अप्रोप्रिएटली जो है वो आपको डायग्राम बनाना है, है ना। अब ये नहीं कि कुछ भी अपने मन से ही बनाने लग गए डायग्राम, है ना। जैसे वो अनिल कपूर ने एक मूवी थी ना welcome, है ना, उसमें आपको याद होगा वो उसने जो है वो एक डायग्राम बनाया था, है ना। अगर आपको नहीं याद है तो आप लोग इसको देखिएगा, ठीक है। उसमें क्या होता है कि बहुत खतरनाक पेंटिंग बनाई होती है अनिल कपूर ने, तो वैसा नहीं बना देना है कि कुछ अपनी तरफ से कुछ भी बनाने लग गया। आपको अगर याद आए कि भाई अगर ऐसा कुछ यहाँ पर आंसर है, है ना, और हमने देखा था कि बुक में उसके बगल में डायग्राम बना था और मैं वो डायग्राम बना सकता हूँ, तो आप क्या करिएगा, हमेशा जो है वो यहाँ पर क्या करना, डायग्राम बनाना, क्योंकि डायग्राम से क्या होता है कि आपका जो प्रेजेंटेशन है, है ना, प्रेजेंटेशन जो स्किल्स हैं वो बढ़िया होती हैं। टीचर्स को यहाँ पर क्या होता है कि टीचर्स को जो है वो चीज़ें यहाँ पर अट्रैक्ट करती हैं कि यार इंसान ने जो है वो डायग्राम यहाँ पर बनाया है और उससे यहाँ पर क्या है कि चीज़ें जो है वो अच्छी तरीके से यहाँ पर समझ में आ रही है। मतलब जब डायग्राम इसने बढ़िया तरीके से बनाया है तो इसके डायग्राम में सब चीज़ें अवेलेबल है, तो डेफिनेटली इसको जो कॉन्सेप्ट है वो भी यहाँ पर पता है। अच्छा, कई हमारे मित्र होते हैं वो क्या करते हैं, वो पेन से ही डायग्राम बना देते, बोले ज़्यादा टाइम नहीं है हमारे पास, हम क्या करेंगे पेन से ही डायग्राम बना देंगे, है ना। तो मेरा मानना यह है कि पेंसिल का आपको यूज़ करना चाहिए और अच्छी तरीके से आप यहाँ पर डायग्राम बनाओ, क्योंकि डायग्राम से आपको जो है वो अच्छे नंबर यहाँ पर पेपर में ज़रूर मिलते हैं। तो टॉपर्स में और एवरेज स्टूडेंट्स की एक आंसर शीट में जो एक मेजर डिफरेंस मैं देखता हूँ वो ये देखता हूँ। साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि कहीं पर आप कोई फ्लो चार्ट वगैरह बना सकते हो, है ना, कहीं फ्लो चार्ट बना सकते हो, कहीं पर कोई पॉइंट्स वगैरह जो है वो यहाँ पर बना सकते हो, कोई हेडिंग सब हेडिंग वगैरह यहाँ पर आप कर सकते हो, तो मुझे लगता है कि वो काम आपको करना जरूरी है, ठीक है। और हमेशा याद रखना है कि जबरदस्ती डायग्राम में जो है वो नहीं बनाने आपको, है ना। जहां पर भी आपको लगे कि यहाँ पर जरूरत है और यहाँ पर बना दूंगा तो मेरा जो आंसर है वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, है ना। मतलब जैसे वो नहीं होता है कि आंसर जो है वो डायग्राम के बिना अधूरा, तो उसको पूरा कर दो आप। तो डायग्राम जो है वो आपको बनाना है, ये चीज बहुत जरूरी है, ठीक है। चलिए अब अगली बात करते हैं। कई लोग बोलते हैं कि भाई पेन कितने कलर का यूज करें, है ना। आंसर राइटिंग जैसे हम लिखते हैं ना, तो आंसर राइटिंग में सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होता है कि पेन हमको यहाँ पर क्या क्या यूज करना है। देखो सिंपल सी बात है कि मल्टी कलर पेन वगैरह जो है वो यूज नहीं करना, वैसे भी सीबीएसई इन सब चीज़ों को परमिट करता नहीं है। लेकिन आप यहाँ पर क्या करिए कि पहले पूरा जो है वो यहाँ पर कर दो, और बाकी अगर आप यहाँ पर कोई हाईलाइट वगैरह करनी है, हेडिंग्स वगैरह, तो ब्लैक पेन या पेंसिल जो भी आप यहाँ पर यूज करना चाहें वो कर सकते हैं। मतलब बुद्धिमानी के साथ आपको करना है भाई, बुद्धिमान बनना है, है ना। ये नहीं पता चले कि सजाने में ही काम करने लग गए, सजा दोगे आप अपनी कॉपी, है ना, और पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करोगे तो भी आपको उतने ही नंबर मिलेंगे जितने मिलने थे, ठीक है। आपके सजाने से कुछ नहीं। कई लोग क्या करते हैं कि सजा देंगे, ये कर देंगे, है ना, ऊपर लिख देंगे श्री गणेशाय नमः, तो कुछ नहीं होने वाला है इससे।
आपको जितने नंबर मिलने चाहिए थे, आप जितने नंबर डिजर्व करते हो उतने ही नंबर मिलेंगे। इसलिए अपने जो काम होते हैं ना, अपना जो टाइम होता है, उसका सही यूटिलाइजेशन जो है वो बहुत ज़रूरी है। जब तक आप सही यूटिलाइजेशन चीज़ों का नहीं करेंगे तब तक आपको कोई बेनिफिट यहाँ पर नहीं होने वाला है। तो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा, जैसे क्वेश्चन पेपर मिलता है ना तो आपको ये पता होना चाहिए, जब आप ये वीडियो देख रहे हो ना तब भी आपको पता होना चाहिए कि भाई जो एक नंबर दो नंबर वाले क्वेश्चन आएंगे उसमें कितना टाइम स्पेंड करना है, पांच नंबर में कितना टाइम स्पेंड करना है, किस तरीके से करना है। अगर आप अभी के टाइम पीरियड पर भी ये चीज़ डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि भाई मैं किस क्वेश्चन में किस टाइम पर, जैसे कई लोग क्या होते हैं, कई लोगों का क्या है कि शुरू के दो तीन क्वेश्चन इतना तोड़ू लिखेंगे भाई साहब, एकदम बिंदास, एकदम शानदार, पढ़ने वाले को लगे कि क्या बात है, ऐसा लग रहा है कि एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं, है ना। लेकिन फिर क्या होता है कि वो पीछे चार पांच क्वेश्चन छूट जाते हैं और फिर क्या होता है कि घर में आके रोना स्टार्ट हो जाते हैं ना कि हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई, हमने ये कर दिया है ना, और हम टाइम का जो है वो सही तरीके से यूटिलाइजेशन नहीं कर पाए, ठीक है। ऐसा होता है कि नहीं होता है, है ना। तो इस तरीके की कमियां ना हो तो अभी भी समय है आपके पास, थोड़ा जाग जाओ, है ना, और डिसाइड कर लो कि कितना टाइम पे क्या काम करना है, है ना। और कई लोग यहाँ पर क्या करते हैं कि कई लोग ना ईगो भी ले लेते हैं, अच्छे तुम ये कौन से न्यूमेरिकल हो जो मुझसे नहीं बन रहे हो, है ना, ये टॉपिक हमने पांच बार पढ़ा था, हमसे नहीं बनोगे न्यूमेरिकल, उस पर ही लगे रहते हैं, पांच बार छह बार लगे हुए लगे हुए हैं, फिर भी नहीं आया आखिरी में आंसर। फिर क्या हो गया, बस वही हो गया कि मतलब है ना अट्ठाईस दिन में पैसा डबल करना था, है ना, कुछ नहीं हुआ, आधा भी नहीं हुआ, <laughs> पूरा ही गायब हो गया पैसा। इससे अच्छा है कि बाकी के जो क्वेश्चन है वो अटेम्प्ट कर लेते हैं आप, है ना। तो ये चीज आपको थोड़ा सा ध्यान रखने की आवश्यकता है, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली बात देखेंगे। अब यहाँ पर क्या होता है कि कई बार हम लोग ये सोचते हैं कि हम हाईलाइट कर देंगे, ठीक है, और यहाँ पर क्या होगा तो अंडरलाइन कर देंगे या कुछ ऐसा ना चमकदार कर देंगे कि एकदम क्या है कि दिख जाए, है ना। तो इससे क्या है कि कोई अच्छा नंबर एक्स्ट्रा मिलता है क्या? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। आप यहाँ पर क्या है कि आपको बिल्कुल भी नंबर नहीं मिले। देखो सिंपल सी बात यह है कि अगर आपसे बोला गया है कि आपको ये लिखना है कि गांधी जी जो है, है ना, एग्जाम्पल बता रहा हूं मैं आपको, है ना, कि गांधी जी जो है, गांधी जी के पिताजी का नाम लिखिए, है ना, आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया है। आप क्या लिख रहे हो कि जैसे हमारे फादर हैं वैसे गांधी जी के भी फादर थे, जैसे हमारे फादर हमारी मदद करते हैं वैसे गांधी जी के फादर ने भी गांधी जी की मदद करी थी, है ना। तो ऐसे लिख रहे हो और क्या कर रहे हो कि आप उसमें जो मदद करी है उसको अंडरलाइन कर दिया या हाईलाइट कर दिया या स्टार लगा दिया, चमकदार बना दिया उसको, तो उसका कोई मतलब होगा क्या? नहीं। तो यहां पर क्या है, यहां पर जो पूछा है, जो नीड है उसको जस्टिफाई करना है, है ना। नीड जो है वो यहां पर आपको जस्टिफाई करना है। अगर आप नीड जस्टिफाई कर दोगे, जो क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है उसको अगर आप फुलफिल कर दोगे, तो अगर आप यहां पर हाईलाइट भी नहीं करोगे तो भी एकदम शानदार नंबर मिलेंगे।
लेकिन अगर आपने यहाँ पर क्या किया कि एकदम कचरा आंसर लिखा है, है ना, मतलब जिसका क्या है कि जिसका, ठीक है, मतलब सारी जो घटनाएँ हैं वो काल्पनिक हैं, इनका वास्तविक आंसर से कोई संबंध नहीं है, ऐसी अगर आपने कोई सिचुएशन क्रिएट कर दी ना, तो फिर तो चाहे तुम हाईलाइट कर लो, चाहे उसमें जो है वो सोने से जड़वा दो, है ना, मतलब उसमें क्या है कि गोल्डन परत करवा दोगे ना तो भी नंबर नहीं मिलने वाला है आपको, ठीक है। तो इसलिए टाइम जो है वो बुद्धिमानी से यूज करना है, ये नहीं कि आपने सजाने में ही पूरा टाइम निकाल दिया, पेपर ही नहीं अटेम्प्ट कर पाए आप, ठीक है। तो इससे बिल्कुल आप सावधान रहिए, ऐसी गलतियां आपको आंसर राइटिंग में नहीं करनी है, ठीक है भाई। चलिए अब यहां पर क्या है, हम बात करेंगे content oriented answer writing approach. Content oriented मतलब इतनी देर से जो मैं बता रहा हूं ना आपको कि भाई आपको मेनली किसके ऊपर फोकस करना है कि जो कंटेंट है, जो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जैसे कई बार क्या होता है कि आप इस सेशन को देख के आ रहे हो तो आपने सोचा होगा कि भाई हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, हमें ये पता चलेगा कि आंसर कैसे लिखने हैं। अभी आंसर थोड़ा ना बताऊंगा मैं कि ये क्वेश्चन है इसका आंसर ऐसे लिखेंगे, मैं आपको क्या है कि कुछ वैल्यू एडिशन यहाँ पर करवाऊंगा कि जब भी आप आंसर लिखो इन चीज को प्लीज do remember. अगर आप इन चीजों को ध्यान में रखेंगे तो जीवन आपका सफल हो जाएगा। आप टेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास कोई भी एग्जामिनेशन का अगर एक पेपर लिखने वाले हो तो इनसे आपका वैल्यू एडिशन बढ़िया होगा, आपका प्रेजेंटेशन बढ़िया होगा, आपके नंबर अगर 90 आ रहे होंगे तो 95 हो जाएंगे, परसेंटेज में बता रहा हूं, है ना। आप ये मत बोलना कि सर वो हमारे, हमारा तो पेपर ही नहीं है इतने नंबर का, हमारा पेपर तो जो है वो कम नंबर का है, 90 कैसे आ जाएंगे हमारे, है ना। इसलिए मैं बार बार लगा देना हूँ, परसेंटेज में आएंगे, ठीक है। चलिए तो यहां पर क्या है कि content oriented answer writing approach ये होती क्या है, है ना, ये किस चिड़िया का नाम है, तो याद रखिएगा नो की पॉइंट नो मार्क्स। जो कंटेंट यहां पर आपसे पूछा गया है वो कंटेंट अगर आप नहीं करोगे तो यहां पर क्या होगा कि आपको जो है वो नंबर नहीं मिलने वाले हैं, ठीक है, नंबर नहीं मिलने। जैसे हम कभी बार क्या होता है कि बाहर खेलने गए होते हैं, है ना, लेट हो जाते हैं, क्रिकेट खेल के आ रहे हैं, ठीक है, चौका मार के आ रहे हैं, तो यहां पर क्या होता है कि हमको आना होता है 7 बजे, है ना, हम पहुंच रहे हैं कितने बजे, 8 बजे, है ना। गेट खोला हमने, माता जी हमारा गेट पे ही स्वागत कर रही हैं, और कितने बज रहे हैं, 7 बज रहे हैं, बोले 8 बज रहे हैं, बोले हमने तो देखा तो 7 बजे थे इसलिए लेट हो गए। और फिर क्या होती, फिर होती सुताई। और फिर हम क्या करते हैं कि ये नहीं बताते कि हम लेट क्यों हो गए, है ना, हम क्या बताते हैं कि आज मैंने इतने विकेट लिए, ये किए वो किए, लेकिन मम्मी को क्या है कि वही आंसर चाहिए कि लेट कैसे हुए, पहले तुम ये बताओ, बाकी बाद में देखते हैं। तो यहां पर क्या है कि जब तक की पॉइंट्स नहीं होंगे तब तक यहां पर क्या है कि नंबर आपको नहीं मिलने वाले। आंसर्स में की पॉइंट्स होना जरूरी है। इससे पहले मैंने आपको एक वीडियो प्रोवाइड किया था कि नोट्स कैसे बनाएं, तो उसमें जो है वो मैंने एक चीज ये बताई थी कि जो भी चैप्टर आपको डिफिकल्ट लग रहा है कि इसमें नहीं समझ में आ रहा, उसमें क्या करो कि जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है ना सबके की पॉइंट्स लिख लो एक जगह। बस क्या करना है कि आंसर्स में उन की पॉइंट्स को डाल देना और अंडरलाइन कर देना, समझ रहे हो आप। तो इससे भी यहां पर क्या होगा कि वो चैप्टर भी आपका प्रिपेयर हो जाएगा।
की पॉइंट्स के ऊपर आपको फोकस करना है, ठीक है, लेंथ के ऊपर फोकस नहीं करना है। सोशल में लोग बोलते हैं अच्छा पाँच नंबर का क्वेश्चन खूब लिखो खूब लिखो, जितना लिखोगे उतना नंबर, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। आप यहाँ पर क्या करो कि जो जरूरी है वो कंटेंट आप प्रोवाइड करो। लेंथ अगर आपकी कम होगी, जो रिक्वायर्ड है वो अगर आप लिखोगे, की पॉइंट्स जो चीजों की आवश्यकता है वो कंप्लीट करोगे, कोई इशू नहीं होने वाला है। सब कुछ एकदम क्या है, एकदम जो है वो आप ये कहेंगे कि मतलब टीचर भी पढ़ेगा आपका क्वेश्चन पेपर, जो आपने आंसर लिखा है बोलेगा मौज कर दिया यार, है ना, क्या बढ़िया पढ़ाया है। रिवीजन जो है वो बहुत सक्सेस में आपकी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है, है ना। अब यहाँ पर क्या है कि कंटेंट आप तभी लिख पाओगे जब चीजें आपको याद होंगी। जब तक आपको चीजें याद नहीं रहेंगी तब तक आप ये कह सकते हैं कि आप सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगे, है ना। इसीलिए याद रखना है कि चीजें रिवाइज कर लो। आखिरी मोमेंट पर जो भी आपका एग्जामिनेशन है, whatever strategy you are following right now, ठीक है, उसके ऊपर फोकस करिए, ज्यादा से ज्यादा रिवीजन करो, तब आपको चीजें याद होने वाली। कई बार क्या होता है कि अरे ये तो कल ही पढ़ा था रात में, रात को दो बजे यही वाला क्वेश्चन पढ़ रहा था, इसको किया क्या, बोले नहीं यार वो फॉर्मूले नहीं याद था, फॉर्मूला भूल गया यार। तो ऐसे पढ़ने का क्या मतलब, कोई मतलब है क्या? कोई मतलब नहीं है। तो इसीलिए क्या करना पड़ेगा, जब रिवीजन करोगे तो कंटेंट आएगा हाथ में, वहां पे रोना नहीं पड़ेगा कि भाई मुझे ये याद नहीं आ रहा है, मुझे ये याद नहीं आ रहा है, ठीक है। उसको आप यहां पर इस तरीके से लिखेंगे तब हेल्प होगी, ठीक है। Learn key points of every chapter, already told you, है ना। जो भी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं उनके यहाँ पर जो भी की पॉइंट्स हैं उनको थोड़ा सीख लो, समझ लो, ताकि आप अपनी आंसर राइटिंग को बढ़िया तरीके से बना सकें। अच्छा, कई बार क्या होता है कि हम लोग आज के टाइम पीरियड पर क्या है कि है ना, नए तरीके के जमाने में यहाँ पर जी रहे हैं, तो यहाँ पर क्या है कि शॉर्ट फॉर्म्स आपको यूज नहीं करना है ना, क्योंकि वो टीचर्स के सामने अच्छा नहीं लगेगा और आंसर राइटिंग में भी अच्छा नहीं होता। जैसे can not को कांट, do not को डोंट, है ना, ये सब नहीं करना है, ठीक है। ये सब बिल्कुल मत करिएगा, ये बिल्कुल भी आवश्यक नहीं है, इससे इंप्रेशन जो है वो यहाँ पर खराब पड़ेगा। तो आंसर राइटिंग में ये आपको एक पॉइंट ये भी आपको ध्यान रखना है। जैसे मैथ्स वगैरह में क्या होता है कि मैथ्स वगैरह में जो है हम सिंपल सोच लेते हैं, जैसे टेंथ क्लास के है ना जो स्टूडेंट्स हैं वो ज़्यादातर सोचते हैं, उनका मानना यहाँ पर यह है अरे यार हमको जब फॉर्मूला पता है तो हमारे टीचर को तो पता ही होगा ना, तो उनको फॉर्मूला लिख के क्या बताना है ना, तो फॉर्मूला लिखना पड़ेगा भाई साहब। याद रखिएगा कि always write formulas in mathematics, है ना। और जो भी यहाँ पर क्या है कि जो भी डायग्राम यहाँ पर है, है ना, और अगर आपको लगता है कि वो नेसेसरी है तो वो करना पड़ेगा, है ना। कोई सा भी अगर आप यहाँ पर फॉर्मूला लगाते हैं तो जो भी फॉर्मूला आप यहाँ पर लगाएंगे प्लीज आपको ये मेक श्योर करना है कि आप फॉर्मूले जो है वो यहाँ पर लिखिए। अगर आप फॉर्मूले नहीं लिखेंगे तो फिर यहाँ पर क्या होगा कि प्रॉब्लम होगी, है ना। आपको ये समझना है कि यहाँ पर जो आपके टीचर हैं जो आपकी कॉपी चेक करेंगे वो क्या है, वो मुन्ने हैं, है ना, मतलब बच्चा है वो, उसको समझाना है आपको, है ना, कि देखिए सर हमने ये फॉर्मूला लगाया है, है ना, और इस फॉर्मूले से हम ये चीज़ यहाँ पर डिराइव कर रहे हैं। तो वो चीज़ आपको लिखनी पड़ेगी, डायग्राम जहाँ पर भी नेसेसरी लगेंगे वो बनाना पड़ेगा। जब इन चीज़ों के ऊपर आप फोकस करोगे ना, तब यहाँ पर क्या होगा कि आपकी जो आंसर राइटिंग स्किल्स हैं वो अच्छी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। क्लियर हो रहा है? कोई भी अगर आपके मन में डाउट होते हैं, समस्याएं होती हैं, कमेंट सेक्शन आप सबके लिए ओपन है, आप अपने डाउट्स जो है वो यहाँ पर मेंशन करिएगा। मैं पर्सनली यहाँ पर आपके मैसेज वगैरह जो कमेंट है वो देखता हूँ, तो मैं जो भी रीजनेबल क्वेश्चंस होंगे उनके आंसर्स आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। अच्छा, कई बार क्या है कि कुछ थ्योरी पेपर होते हैं। थ्योरी पेपर का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि बस मतलब उसमें लिखते रहना है, लिखते रहना है, लिखते रहना है, है ना। तो याद रखिएगा उसमें आपको पॉइंट्स और पैराग्राफ्स वगैरह में जो चीज़ें हैं वो लिखनी है। कहानी लिख दोगे आप तो कहानी में क्या होगा कि फिर वो दिक्कत करेगा, है ना, कि कहानी में लिख दिया, पॉइंट्स यूज़ करो, पैराग्राफ्स बनाओ, हेडिंग्स दो, सब हेडिंग्स दो, की पॉइंट्स जहां पर भी आपको लगे उसके अकॉर्डिंग जो है वो आप आंसर यहाँ पर बढ़िया तरीके से फ्रेम करो। जहां पर जैसे अब लैंग्वेज वगैरह के पेपर में ये सब चीज़ें ज़रूरी नहीं होती हैं, लेकिन जैसे सोशल वगैरह का पेपर यहाँ पर हो गया, ठीक है, तो वहाँ पर क्या है कि अगर आप देखेंगे तो उसमें जहाँ पर भी आपको लगता है कि पॉइंट्स में चीज़ें आप लिख सकते हो तो पॉइंट्स में आप ज़रूर चीज़ों को लिखो। तो जब पॉइंट्स में लिखोगे तो क्या है कि सामने वाले को जो है वो देखने में भी अच्छा लगेगा, और फिर क्या है कि उसमें कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी क्रिएट नहीं होगी, और उसको समझ में आ जाएगा कि तुमने पॉइंट वाइज इतने पॉइंट लिखे हैं तो तुम्हें इतने नंबर यहाँ पर मिलने चाहिए, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये अप्रोच आपको रखनी है। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या है कि कई लोगों के लगता है कि सर मैं क्या करता हूँ कि कटिंग करता हूँ, है ना, मतलब काट देते हैं लोग। तो यहाँ पर क्या होता है कि मतलब कटिंग तो वैसे नहीं करनी चाहिए, है ना, लेकिन क्या होता है कि कई लोगों की आदत होती है। तो मैं तो ये रिकमेंड करूंगा कि एक्सेसिव अमाउंट में जो है वो यहाँ पर क्या करना है कि आपको कटिंग नहीं करनी है, क्योंकि ये चीज़ क्या होगा कि आपको नंबर मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे वो क्या होता है कि वो चेकर के ऊपर डिपेंड करता है। कुछ चेकर जो होते हैं वो क्या करते हैं कि ठीक है, ठीक है, इंसान है, इंसान से गलतियां नहीं होंगी तो किससे गलतियां होंगी, है ना, कुछ तो ऐसे मान लेता है। कई लोगों को क्या लगता है साफ सुथरा, क्योंकि उनकी क्लास में एक बच्चा था जो क्या करता था कि उसकी कॉपी वगैरह जो है, जो उनके स्कूल का टॉपर है, वो यहाँ पर क्या है कि वो एकदम साफ सुथरी कॉपी कॉपी है उसकी, है ना, नोटबुक हमेशा रहता है पेपर, तो उन्होंने उसी तरीके से जो है वो सोचा है, तो उनके दिमाग में वो इमेज बन जाती है, है ना। तो और उसके अकॉर्डिंग फिर क्या करते हैं कि वो उसके अकॉर्डिंग फिर जो है वो रिजल्ट देंगे। तो कोशिश ये करो कि अननेसेसरी जो है वो कटिंग्स यहाँ पर ना हो, अगर हो जाती हैं तो भी कोई इशू नहीं है, आप कर सकते हैं, लेकिन ऐसा मत कर देना कि तुम्हारा तुम मेरे से गलती हो गए हो तो तुम्हें मैं क्या कर दूंगा, जड़ से मिटा दूंगा, है ना, और इतना घिसा तुमने पेन कि कॉपी वॉपी फाड़ दी तुमने, है ना, नीचे सवाल किया था वो भी वो कह रहा है कि ए एक्स स्क्वायर, मैं मैं एक्स स्क्वायर कहाँ चला गया, ठीक है। तो ये मत करना, नॉर्मली कट लगा दीजिएगा। हमेशा क्या करना है कि अपने आंसर्स को अलग अलग दिखाना है, है ना, मतलब दो से तीन लाइन का गैप छोड़ दो। मैं तो ये रिकमेंड करूंगा हर क्वेश्चंस के जो आंसर हैं, ठीक है, वो आप नए पेज से करो। अब इसका मतलब ये नहीं कि छोटे वाले आंसर भी अलग अलग पेज में कर रहे हैं, पेज वेस्ट नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि कई टीचर्स क्या होते हैं कि वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली होते हैं, तो उनको लगता है कि ये लड़का जो है इसने पेज खराब किया है, इसको सजा दी जाएगी, है ना, इसको करो माइनस टू, इसमें कितने नंबर देने, चार नंबर ना, ये गड़बड़ कर रहा है, ठीक है। तो इंसान ही होते हैं, जैसे सब इंसानों का अपना अपना सोच होता है ना, तो आप ये मान के चलो टीचर्स का भी इसी तरीके से जो सोच है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, तो उससे बचने के लिए आपको ये रखना है। अच्छा, अब एक बात ये ध्यान रखना है कि ग्रामर जो है वो इंपॉर्टेंट है, है ना। कई लोग बोलते हैं कि क्या होता है कि सर हैंड राइटिंग कितनी ज़रूरी है, क्या होता है, हैंड राइटिंग के नंबर नहीं होते हैं, है ना। हैंड राइटिंग अगर आपकी ख़राब है तो भी कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर आपकी हैंड राइटिंग इतनी ख़राब है कि मैं पढ़ ही नहीं पा रहा हूँ, जैसे आपने भी देखा होगा ना, कुछ दोस्त होते हैं हमारे जो कितना भी अच्छा लिख ले, बोले ये हमारी बेस्ट हैंड राइटिंग है, तो आपने देखा अच्छा अरे यार सही लिखा है, लेकिन हमें कुछ समझ में नहीं आया क्या लिखा है तुमने ये। तो अगर कुछ समझ ही नहीं आएगा तो आप कितना अच्छा लिख लो कोई मतलब नहीं होने वाला है, ठीक है। तो टीचर को समझाना जो है वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आपको कितना आता है वो तो ठीक बात है, टीचर समझेगा नहीं तो दिक्कत। अच्छा ग्रामर गलत नहीं करनी भाई, थोड़ी बहुत चलती है, लेकिन ज़्यादा ग्रामर नहीं गलत करोगे आप तो ज़्यादा बेनिफिट होगा, है ना। लैंग्वेज वाले पेपर में तो बिल्कुल मत करना, है ना, क्योंकि अगर लैंग्वेज वाले पेपर में तुमने ग्रामर गलत कर दी तो तुम्हारे साथ जो है वो यहाँ पर गलत हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया? चलिए अब पेपर का जब प्रेजेंटेशन होता है, जब भी हम यहाँ पर लिखना चाहते हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि तीन चीजें बहुत जरूरी हैं। पहली बात यह है कि अप्रोप्रिएट एंड ऑर्गेनाइज्ड आंसर, जो बोला जाए वो लिखो आप, है ना। आपके दिमाग में होना चाहिए कि भाई मुझे यहाँ पर आंसर कैसे स्टार्ट करना है, क्या चीजें लिखनी है, वो चीजें आपके दिमाग में फिट होनी चाहिए। वो कैसे आएंगी? प्रैक्टिस के साथ। थोड़ा लिखने की प्रैक्टिस वगैरह आप डाल लीजिएगा, है ना। पता चले आप इतने साल के बाद जा रहे हो पेपर देने, है ना, बहुत साल हो गए यार, दो साल हो गए, दो साल के बाद आप गए पेपर देने और वहां पर क्या है कि आपका जो हाथ है वो चलना बंद हो गया, है ना। बोले क्या हो गया, बोले जंग लग गया, बोले जंग का फॉर्मूला बताओ, है ना। चलो टेंथ क्लास वाले जो है वो जंग वाला फॉर्मूला जो रस्ट होता है ना, उसका फॉर्मूला आप कॉमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा। तो यहाँ पर क्या है, थोड़ा प्रैक्टिस डाल लो ताकि जो है वो आपके हाथ बढ़िया तरीके से चलने लगे। अप्रोप्रिएट और ऑर्गेनाइज्ड आंसर आपको लिखना है जो पूछा जा रहा है। और यहाँ पर क्या है कि अपने जो राइटिंग होती है ना उसकी लिमिट डिसाइड करनी है। अब ये नहीं कि क्या होता है कि सोशल वर्क में ना बच्चे जो है वो गांधी जी के ऊपर मान लो कोई क्वेश्चन आ गया, अरे भाई साहब वो फ्लो में बढ़ जाते हैं, ठीक है, कि जैसे वो मूवी नहीं है लगे रहो मुन्ना भाई और मुन्ना भाई एमबीबीएस, है ना, मुन्ना भाई एमबीबीएस, यस। तो उसमें क्या है कि लगे रहो मुन्ना भाई में अगर आप देखोगे तो उसमें क्या होता है कि उसमें गांधी जी वाली फीलिंग आ जाती है ना, संजू बाबा को पूरी। तो वैसा नहीं करना है, है ना, कि लिखते ही जा रहे हैं, कॉपी पे कॉपी भरते जा रहे हैं, ठीक है, कुछ नहीं होगा उससे। हैंड राइटिंग एलिजिबल होना चाहिए ताकि मैं पढ़ पाऊँ। नीट और क्लीन आंसर शीट होना चाहिए, है ना। जो भी सेक्शन है, जो भी सेक्शन कर रहे हो, सेक्शन ए बी से और कौन सा क्वेश्चन नंबर कर रहे हो, वो सब चीजें आपको अप्रोप्रिएटली यहाँ पर एंटर करना है ताकि टीचर को कोई परेशानी ना हो, ठीक है। अब जैसे वन मार्क के क्वेश्चन है, वन मार्क के क्वेश्चन में आंसर टू द पॉइंट करना है एक दो लाइन में, ठीक है। और जो भी यहाँ पर आपके मेन वर्ड है, जब आपको बाद में समय मिलेगा तो आप मेन वर्ड को यहाँ पर हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है। फिर अगर दो मार्क के क्वेश्चन है तो तीन से चार पॉइंट आपको लिखने पड़ेंगे, दस से बारह लाइन, ठीक है। और बस वही चीज जो है वो आपको यहाँ पर इंक्लूड करनी है। जैसे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है कि दस से बारह लाइन में जैसे तीन से चार पॉइंट लिखे, उसमें दो दो तीन तीन लाइन जो है वो एक्सप्लेन कर दो, अगर आप पॉइंट के फॉर्मेट में लिखते हो तो। फिर लॉन्ग आंसर में छह से सात पॉइंट बना दो, बीस से तीस लाइन, और छह से सात पॉइंट को दो से तीन लाइन में आप एक्सप्लेन कर दो। मैं एक लॉजिक बता रहा हूं कि आपको लिखना कितना है, है ना। अब वो डिपेंड कर सकता है कि भाई जो क्वेश्चन पूछा गया उसमें ज़्यादा चीज़ें भी हो सकती हैं, है ना, उसमें कम चीज़ें भी हो सकती हैं, तो सब चीज़ें वेरी करती हैं। बट हमारे दिमाग में एक चीज़ ये होना चाहिए कि जो चीज़ ज़रूरी है और जितनी रिक्वायर्ड है हम उस चीज़ को यहाँ पर लिखें, उतना अगर आपने कर दिया तो काम बन जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगली बात यहाँ पर क्या है कि always use some starting words given in questions, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जैसे मान लीजिए कि आ, कोई भी क्वेश्चन यहाँ पर हो सकता है, है ना, कि भाई ये चीज़ ये क्यों होती है, तो आपने लिखा कि ये चीज़ इसलिए होती है क्योंकि, है ना, because. तो अब आप यहाँ पर क्या करोगे, उसका आंसर जो है वो लिखोगे।
फिर उसके बाद यहाँ पर क्या है कि कोई भी आंसर अगर आपका कंप्लीट होता है तो प्रॉपर एक गैप होना चाहिए, उस गैप को मेंटेन करो। और उसके बाद जो भी एमसीक्यूज वगैरह यहाँ पर अगर आएंगे तो उसमें कंप्लीट आंसर लिखना है, ये नहीं लिखना है कि बी ए सी डी ये सब नहीं करना है, ठीक है, जब आएंगे तब। फिर उसके बाद जो भी आपके फिल इन the blanks वगैरह होते हैं उसमें आपको कंप्लीट जो सेंटेंस है वो लिखने हैं और जो भी आपका करेक्ट आंसर है उसको हाईलाइट करना है, है ना। मतलब यहाँ पर ये नहीं लिखना है कि फिल इन the blanks में क्या आएगा, वो नहीं लिखना है, पूरा सेंटेंस लिखो और जो मेन चीज़ है उसको आप हाईलाइट करो, है ना। इससे क्या होता है कि टीचर जो लगता है उसको लगता है ये लगे, ये लगेगा इस शॉर्टकट नहीं मारा इसने, देखो ये मार सकता था शॉर्टकट, सिर्फ आंसर लिख देता लेकिन पूरा लिखा है इसने, हाईलाइट किया है, ठीक है। तो ये अप्रोच यहाँ पर रखनी है। फिर उसके बाद हेडिंग, जो भी डायग्राम की हेडिंग होगी वो नीचे नहीं ऊपर लिखना है आपको, ठीक है। नीचे भी लिख सकते हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन ऊपर रहेगा तो क्या होगा, दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्या है कि जो मैप वर्क होते हैं, जैसे मान लीजिए कि ये मैप वर्क है, यहाँ पर आपको मैप वर्क करना है, यहाँ पर आपने मैप वगैरह बना लिया, तो अब यहाँ पर क्या करिएगा कि ऐसे ऐसे जो सिंबल्स वगैरह ना लोकेट करने के लिए वो कर देना, और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जो है की जो है वो यहाँ पर दे देना कि इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ। तो सिंबल से क्या होता है कि चीज़ें एकदम क्लियर हो जाती हैं। और लास्ट में यहाँ पर क्या करना है कि की जो है वो यहाँ पर ज़रूर दे देना, नहीं पता चले इसका मतलब क्या है, ये समझ ही नहीं पा रहे हैं टीचर, है ना। तो मैप वर्क जो है वो अच्छी तरीके से देना है। अच्छा, और एक बात ये भी ध्यान रखना कि जब मैप वर्क वगैरह आप यहाँ पर करोगे ना, तो यहाँ पर एक चीज़ ये आपको पता होनी चाहिए कि मैप वर्क में आपको ये मेंशन करना है कि जैसे आप आसाम पे टिक कर रहे हो तो आसाम पे ही होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये तो आसाम पे भी है, मेघालय पे भी जा रहा है और ये अरुणाचल प्रदेश में भी जा रहा है, टीचर भी समझ नहीं पा रहा है कि कहाँ कर दिया इसने मानस नेशनल पार्क जो है वो मार्क, है ना। तो ऐसा नहीं करना है। जो चीज़ भी आप यहाँ पर अटेम्प्ट कर रहे हो प्लीज़ मेक श्योर ये करो कि आप चीज़ों को जो है वो सही तरीके से जो है वो प्रेजेंट करो। बट बाकी मुझे ऐसा लगता है कि आपका पूरा का पूरा जो प्रेजेंटेशन वाला काम है ये मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है और आप लोग इतने यहाँ पर जो है अवेयर होंगे कि इन चीज़ों का आपको यहाँ पर ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। लेकिन इससे भी इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो होता है आपका कंटेंट। अगर आपका कंटेंट स्ट्रांग है, इसमें अगर आप चीज़ें थोड़ी बहुत नीचे भी कर देते हो ना, तो कंटेंट जो है वो क्या करता है, वो सर चढ़कर बोलता है, ठीक है। तो सर चढ़कर वो बोलेगा और आपको नंबर दिलाएगा। लेकिन इन चीज़ों को भी अगर आप थोड़ा यूज़ कर लेंगे तो आपके जो नंबर्स हैं वो डेफिनेटली यहाँ पर जो है वो आपको मैक्सिमाइज यहाँ पर होते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। अगर आपको किसी भी तरीके का कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सभी क्लास, सभी सब्जेक्ट की वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं, मतलब 100% फ्री आपको देखने को मिलेंगे, केजी से लेकर 100% तक की क्लास। और आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, because यहाँ पर क्या है कि best quality content best teachers के साथ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाता है। बाकी अगर आपको ये सेशन यूजफुल लगा हो, कुछ अच्छी चीज़ें आपको लगी हैं, तो सेशन को लाइक करें, अपना फीडबैक दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरीके के जो बहुत बेनिफिशियल वीडियोज़ होंगे वो आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। और अपने दोस्तों के साथ, परिवार के साथ, टीचर्स के साथ अलग-अलग ग्रुप्स में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, ताकि ये वीडियो जो है देश के हर बोर्ड वाले स्टूडेंट्स को यहाँ पर मिले और मेरे बताए हुए कुछ जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनकी मदद से वो अपने एग्जामिनेशन में अच्छा स्कोर यहाँ पर कर सकें। तो ये था एक छोटा सा डिस्कशन आपके एग्जामिनेशन के लिए मेरी तरफ से। आप ज़रूर बताइएगा कि आपको सेशन कैसा लगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट सेशन में, तब तक keep smiling and keep preparing.
लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। Thank you so much, जय हिंद।